आज जो है पढ़ने वाले हैं हड़प्पा सभ्यता का विस्तार, ठीक है, जिसको हम लोग बोलते हैं चौहद्दी, यानी कि हड़प्पा सभ्यता का जो है विकास भारत के किन क्षेत्रों में हुआ, कहाँ तक फैला, इसका चौहद्दी क्या है, हड़प्पा सभ्यता का विस्तार क्या है। जैसे कि मालूम है सिंधु घाटी सभ्यता जो है यानी कि हड़प्पा सभ्यता भारत की सबसे प्राचीन सभ्यता है, ना कि भारत की सबसे प्राचीन सभ्यता बल्कि विश्व के प्रमुख चार प्राचीन सभ्यताओं में से एक है, जिस जिनमें से चार प्रमुख सभ्यताएं कौन कौन सी थी। पहला था सिंधु घाटी सभ्यता, जिसे हड़प्पा सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है। उसके बाद दूसरा सभ्यता था मेसोपोटामिक सभ्यता, जो दजला एवं फरात नदियों के किनारे विकसित हुई। उसके बाद था इधर अफ्रीका में जाकर एक सभ्यता विकसित हुई थी, मिस्र की सभ्यता, जो नील नदी के किनारे विकसित हुआ। और एक सभ्यता और थी चीन का सभ्यता, और चीन का सभ्यता किस नदी के किनारे विकसित हुआ था? ह्वांगहो नदी के किनारे, ठीक है। यह जो है भारत के उत्तर एवं पश्चिमी क्षेत्रों में विकसित हुई, यानी कि पश्चिम पश्चिमोत्तर क्षेत्र में इसका विकास हुआ, ठीक है। और याद रखना जब इसका खोज हुआ था उस टाइम पर, यानी कि सबसे पहला स्थल उन्नीस सौ उन्नीस सौ इक्कीस में खोजा गया था, और आजादी से पहले जो है मात्र 40 से 50 स्थल ही खोजे गए हैं। और मुख्य रूप से याद रखना है सिंधु घाटी सभ्यता का स्थल जो है तीन देशों भारत, पाकिस्तान और अफगानिस्तान से मिले, ठीक है। भारत से लगभग 900 के आसपास स्थल खोजे गए हैं, पाकिस्तान से चार पाँच सौ के आसपास, उसके बाद अफगानिस्तान से दो स्थल मिले हैं, ठीक है। और याद रखना इसका क्षेत्रफल जो है, इसका विस्तार जो है, इसका क्षेत्रफल तेरह लाख वर्ग किलोमीटर तक फैला हुआ है, यानी कि बारह लाख नौ सौ निन्यानवे वर्ग किलोमीटर था, लेकिन मुख्य रूप से इसको तेरह लाख वर्ग किलोमीटर माना गया एनसीईआरटी में, ठीक है। और याद रखना है कि इसका जो बाउंड्री लाइन है, पूर्वी स्थल, पश्चिमी स्थल, उत्तरी स्थल, उसके बाद दक्षिणी स्थल, सारी चीज को एक बार देख लेते हैं। तो याद रखना इसका उत्तरी स्थल जो है मांदा यानी कि जम्मू कश्मीर स्थित है और यह चिनाब नदी किनारे है। उसके बाद इसका जो विस्तार है पूर्वी क्षेत्रों में जो लास्ट स्थल खोजा गया है आलमगीरपुर है, यूपी में अवस्थित है और हिंडन नदी किनारे, ठीक है। और इसका जो है दक्षिणतम बिंदु है, दक्षिणतम स्थल है दायमाबाद, जो महाराष्ट्र में अवस्थित है, गोदावरी नदी किनारे, ठीक है। है सुतका गेडोर, ये बलूचिस्तान में अवस्थित है, दास्क नदी किनारे, ठीक है। ये तुम्हारा हो गया। और इसका जो क्षेत्रफल था, इसका जो विस्तार था पूरब से पश्चिम की तरफ 1600 किलोमीटर तक फैला हुआ था। उसके बाद दक्षिण उत्तर से लेकर दक्षिण तक 1400 किलोमीटर अवस्थित था।